हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके पास लैपटॉप या फिर कंप्यूटर में कोई ऐसा फोल्डर या फिर फाइल है जो आप डिलीट करना चाहते हैं बट वो डिलीट नहीं हो रही है, तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि आप उसे कैसे डिलीट कर सकते हैं, वो भी बिना किसी सॉफ्टवेयर की मदद से आप अपने कंप्यूटर में उसे डिलीट कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने विंडो से स्टार्ट बटन को दबा लेना है और यहाँ पर आपको CMD open कर लेना है। सर्च कर ले CMD और इसे ओपन कर ले। तो कमांड प्रॉम्प्ट हमने यानी CMD हमने ओपन कर लिया है। अब आपको यहाँ पर सबसे पहले टाइप करना है CD, ध्यान रखिए कि सब स्मॉल लेटर में ही हो, ठीक है। इसके बाद स्पेस दे दें। अब आपको यहाँ पर एक फॉरवर्ड स्लैश डालना है और इसके बाद यहाँ पर एक डी डाल दें। इसके बाद आपको आपकी फाइल की जो लोकेशन है वो यहाँ पर पेस्ट करनी है। तो इस फोल्डर को मुझे डिलीट करना है, तो इसकी लोकेशन कैसे पता करें, राइट क्लिक करें इस पर, शो मोर ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करें। इसके बाद यहाँ पर प्रॉपर्टीज पे क्लिक करें। यहाँ पे आपको दिखाई देगा इसकी लोकेशन, आप देख सकते हैं लोकेशन। तो इसे आप सेलेक्ट कर लें इस तरीके से और कंट्रोल सी से कॉपी कर लें, ठीक है। इसके बाद इसे कट कर दें और यहाँ पर एक स्पेस दें और यहाँ इसे पेस्ट कर दें। इसके बाद आपको इंटर करना है। अब आपको यहाँ पर एक और कमांड टाइप करनी है, D I R space forward slash X. इसके बाद आपको इंटर कर देना है। अब इसके बाद आपको यहाँ पर बहुत सारे वर्ड्स नजर आएंगे, तो आपको यहाँ पर आपके फोल्डर का नाम दिखाई देगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे फोल्डर का नाम है माई फोल्डर। तो आप भी देख पाएंगे माई फोल्डर, आपका जो भी फोल्डर का नाम होगा यहाँ पर नज़र आ जाएगा। उसके ही सामने यहाँ पर आपको एक शॉर्ट, शॉर्ट में फोल्डर का नाम दिखाई देगा। तो आपको यहाँ पर क्या टाइप करना है पहले देख लें। पहले आप लिखें, याद रखिए स्मॉल में ही लिखे, R M D I R space forward slash Q space forward slash S, इसके बाद स्पेस दे दें। अब आपको ये फोल्डर का नाम एज it is लिख लेना है। देखिए ये कैपिटल में है तो आपको भी कैपिटल में ही लिखना है। तो कैप्स लॉक ऑन कर लेता हूं मैं और माई Fold F O L D और इसके बाद आपको इस तरीके का सिंबल अपने कीबोर्ड से डाल देना है। तो मैं शिफ्ट और वो सिंबल पे क्लिक करके सिंबल डाल देता हूँ। अब आपको यहाँ पर वन लिख लेना है जो है, और इसके बाद एंटर कर देना है। जैसे ही एंटर करेंगे आप तो यहाँ से फोल्डर डिलीट हो जाएगा। बट अगर किसी में डिलीट नहीं होता है तो एक बार रिफ्रेश कर दें, रिफ्रेश कर देंगे तो अपने आप गायब हो जाएगा फोल्डर। तो इस तरीके से आप किसी भी फोल्डर को डिलीट कर सकते हैं। बट अगर आपके पास कोई ऐसा फोल्डर है आप बार-बार डिलीट कर रहे हैं बट वो डिलीट नहीं होता है, तो यहाँ पर देखिए ऊपर एक चीज़ लिखी होगी, ये किसी चीज़ में ओपन है, ये माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में ओपन है। तो इसके लिए आप क्या करें, अपने लैपटॉप को या कंप्यूटर को यहाँ से रीस्टार्ट कर दें। रीस्टार्ट करने के बाद आप आएँ और उसके बाद आप डिलीट कर, करें तो डिलीट हो जाएगा। बट अगर फिर भी डिलीट नहीं होता है तो उस फाइल को एज it is छोड़ दें, क्योंकि कोई कोई फाइल्स आपके लैपटॉप कंप्यूटर को रन करने के लिए इंपॉर्टेंट होती है, तो उसे डिलीट ना करें। उम्मीद करता हूँ वीडियो समझ में आई होगी। Techsore को सब्सक्राइब कर दे, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें।